तो गाइस गुड़ मॉनिंग आज पूरी एक महीने का बाद मतलब ब्लॉगिंग करने निकले हैं क्योंकि क्या हुआ था मैं दिखा देता मैं यह राइट पेर है जो गाइस यहां पर घड़ी टू दिया था ठीक है जिसके बज़े से प्लस्तर चड़ा हुआ था प्लस्तर नहीं तो गाइस इन एक महीनना में घर में था तो बहुत सारे मोवी सेखा मwow तो मैं अभी सोच रहा हूं कि मैं कौन सी दुनिया में हूँ मैं अभी कॉन सी तो मजाकवा बहुत और अभी मैं कहा जा रहा हूं आपको वताना जरू है पीछे के खड़िये अपना मसक कली जिसको अभी हम सर्विस सेंटर लेके जा रहे हैं बाइक ज्यादा नहीं चला है ले लेकिन अभी मैं भी बाइक वो लेके जाऊंगा सर्विस कराऊंगा और बहुत सारे काम कराना है बाइक का वह भी करवाता हूं ठीक है तो अभी यहां से निकलते हैं जाते है एक थोड़ा से काम है और मेरा पेर का जो मतलब दर्द के लिए मेडिसिन दिया था खतम हो गया म पेर के लिए मेरा बेसार तो गाइस चलिये अभी मिलते सीधे मोटो ब्लॉक पे कि प्रेटेद अब शूंदा जार में औरो अजारी है, अब बात्र रहए्ट है में उलना तो चूंदा और दो डिपते अई जा मेंड़ से बौदि एस-वेड़ कि घटेड आप जारी है, अब अजा, विक्टी जारी के रेदी गहां, इसा बनां ऑनसे पर चूंदारी ह। सबस्क्राइब को अधिर गोड के शरुड लोग तो फिर शे प्लाइब कर शरुड दो शिर्म में नहीं प्रेता है पेर बहुष्य चलवा में बतादिया जो झानको पर्मेंटली जो सावी सेंटर है तो अभी मुझे जाना पड़ेगा बूतनाथ मुझे जाना पड़ेगा बूतनाथ क्योंकि यहां पर जो सावी सेंटर पर्मेंट बंद हो गया है क्योंकि मुझे अभी मेव का जुरूरत पड़ेगा यहां तो मेव लगा तभी जाना पड़ेगा ठीक है तो चले मिलते सीधे सार्वी सेंटर में तो गाइस अभी जो है यहां पर हम लोग आया है बजास का सार्विस और यहां पर मेरा एक फ्रेंट मिला है जो की देख सकते हो अभी अभी मैंने मतलब बाषी का लिया है गाड़ी जो है में अभी आपको दिखा रहा हो तो भाई क्या बोलना चाहो गए कर दो तो अभी सर्विस के बाद मतलब अभी चला कर देखने दिये कि कोई प्रॉब्लेम है कि नहीं तो अभी एनस 125 डाउन पेमेंट कितना दिया विएन साल रिखेली कि नहीं मुझे मन्तली यह मन्तली 4600 बहुत बड़े कितना चला है अब है चलाया है तो चलाने में प्रोब्लेम है विए अभी तो फिलर कुछ पॉल्ला श्मूथ है ना मतलब कोई भी लेना चाहिए तो सकता है आप से कुछ थेंस्वें सोन नहीं है कि इसका जितना मंदब ड्राय प्लास इसका सर्विस इतना भी पता नहीं है मेरे को फिर भी में फास्टेम लिया है अभी देख रहे किसा है कि मैलेज कैसा रेता है मैलेज अभी इतना पता नहीं चल रहा है सब्सक्राइब तो अच्छा है मतलब आप लोग चाहां तो 125 ले सकते हो और इसका जो मीटर थोड़ा गाड़ी का रिवीव में दे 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 तो गाड़ी का साउंड जो है काफी स्मूथ है और मीटर देख सकते हो डिजिटल प्लस एनलोग दिया है यहां पर और यहां पर जो है एलेटी लाइट नहीं दिया है यह मतलब यह मतलब पर्सनेली खरीत के लगाए इसके लिए इसका जो लूख है काफी अच्छा लग रहा है ना गाड़ी मतलब कोई प्रॉब्लेम नहीं है आप लोग चाहो तो ले सकते हो और देख सकते हैं पिछे इस तरह का लूप है इसक अच्छा भी स्मूथ है ओके कंप्लेट हो गया और अभी डेढ़ बज गया है और यहां पर टाइम लगभग डेढ़ गंटा जिससे लग गया क्या थोड़ा क्लाच का और ज्यादा कुछ नहीं किया यहां पर बजाच का सर्विसिंग है वह मतलब ठीक नहीं अच्छा अच् िसे नहीं लग ठीक है तो अभी बजाच का मायगा सथा लेकिन सर्विसिंग जो इसका अच्छा नहीं है ठीक है तो अभी में रिडी हैक तुड और जो दो गया है मम से और चलते हैं घर को तो गाईस निकल गया है finally सर्विस अर्टर से और इंहां पर अधार की ताफी मंसर लगता है कि इंजेन चेंज करने वाद पाई कि जो होता है कि हावा डाली लेते हैं उपर नवा अलवा दुकान के वाइस पाइनली जो है कि पूरा भी लेते हैं तो इसमें बताना चाहूंगा कि पूरा अब वीडियो में जो है मतलब ठीक से भॉइस नहीं है पता नहीं क्यों साइथ बहुत दिन से इसी तरह माइक रखा हुआता है इसके वज़से हो सकता है तो मैं अभी इसलिए यहां पर भॉइस अबर करके आप लोग को बता दे रहा हूं कि सर्विसिंग का जो टोटल कोस्ट से 470 पर ओनली इंजेनोल का चार्ज लिया बाकि कुछ भी नहीं ठीक है तो गाइस मिलते एक और नए वीडियो में पूरे अच्छे से सेट अप के साथ में ठीक है तब तक के लिए बाए बाए थेंक्यों